हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप बुल एंड बियर के स्ट्रेंथ को आइडेंटिफाई करते हुए अपने लिए इंट्राडे trading strategy फॉर्म कर सकते हैं। यहाँ पे जो हम बुल्स और बियर्स के जो स्ट्रेंथ को आइडेंटिफाई करेंगे वो हम इंडिकेटर के बेसिस पे आइडेंटिफाई करेंगे। यहाँ पे हम तीन पावरफुल इंडिकेटर का इस्तेमाल करेंगे और उसके बेसिस पे यहाँ पे हम पूरा अपना ट्रेडिंग डिसीजन से लेके बुल्स और बियर्स के स्ट्रेंथ को आइडेंटिफाई करेंगे। तो चलिए देखते हैं वो इंडिकेटर कौन-कौन सा है और कैसे यहाँ पे हम अपना ट्रेडिंग सेटअप तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए। अब ये चार्ट देख सकते हैं किसका है। ये जो चार्ट है आपका बजाज फिनसर्व का चार्ट है और ये आपका फाइव मिनट वाला चार्ट है। और जनरली हम लोग इंट्राडे ट्रेडिंग फाइव मिनट वाले टाइम फ्रेम में ही करते हैं और कुछ लोग यहाँ पे फिफ्टीन मिनट वाले टाइम फ्रेम में भी करते हैं। तो आप चाहो तो यहाँ पे फिफ्टीन मिनट वाला भी टाइम फ्रेम इस्तेमाल कर सकते हो और फाइव मिनट वाला ही टाइम फ्रेम इस्तेमाल कर सकते हो, कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं है। अब यहाँ पे हम कौन-कौन से इंडिकेटर का इस्तेमाल कर रहे हैं, अगर आप यहाँ पे स्टडीज में जाएंगे तो देखेंगे वॉल्यूम, वॉल्यूम प्रोफाइल और वी वैप, यही तीन इंडिकेटर का इस्तेमाल हम यहाँ पे करने जा रहे हैं और इसी के बेसिस पे यहाँ पे हम फाइंड करेंगे बुल और बियर के स्ट्रेंथ और उसके बेसिस पे हम इंट्राडे trading strategy फॉर्म करेंगे। तो सबसे पहले ये जो दिख रहा है आपको, ये हमारा वॉल्यूम प्रोफाइल, ठीक है। ये जो रेड कलर का लाइन दिख रहा है ये आपका है वी वैप इंडिकेटर और नीचे में देख सकते हैं ये आपका वॉल्यूम, जिसको हम लोग वॉल्यूम अंडरले भी बोलते हैं। तो ये वॉल्यूम हो गया, ये हमारा हो गया वी वैप और ये हमारा हो गया वॉल्यूम प्रोफाइल। बस यही तीन इंडिकेटर का इस्तेमाल यहाँ पे हम कर सकते हैं। अगर आपका Demat account किसी भी ब्रोकरेज फॉर्म में है तो ये तीनों इंडिकेटर आसानी से आपके सामने अवेलेबल हो जाएगा। नहीं तो आप इसको चाहो तो ट्रेडिंग व्यू जो कि फ्री में एक्सेस अवेलेबल है वहाँ पे भी जाके इस तीनों इंडिकेटर का आप फ्री में यूज कर सकते हो। तो चलिए अब देखते हैं कि इस तीनों इंडिकेटर का इस्तेमाल कैसे करना है। तो सबसे पहले हमें वॉल्यूम प्रोफाइल पे आना है। अब वॉल्यूम प्रोफाइल में क्या देखना है कि हमें यहाँ पे देखना है कि इस तरह का शेप होना चाहिए। देख सकते हैं इस तरह का शेप। अगर हम इसके मिरर इमेज के फॉर्म करें तो इस तरह का वी शेप का वॉल्यूम प्रोफाइल होना चाहिए। पहला कंडीशन हमारा ये होगा, यानी सबसे पहले यहाँ पे हम वॉल्यूम प्रोफाइल के फर्स्ट कंडीशन को सेटिस्फाई कराएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम आगे बढ़ेंगे।
दूसरा पॉइंट हमें क्या देखना है, हमें यहाँ पे क्या आइडेंटिफाई करना है, बुल्स और बियर्स के स्ट्रेंथ को आइडेंटिफाई करना है। वो स्ट्रेंथ हमें कहाँ से पता चलेगा, वो स्ट्रेंथ हमें बताएगा वी वैप और वॉल्यूम। कैसे बताएगा, अब देखिए यहाँ पे हमें एंट्री कब लेना है, जब प्राइस आपका वी वैप को क्रॉस करके ऊपर निकले और एट द सेम टाइम यहाँ पे वॉल्यूम भी इंक्रीज होना चाहिए, यानी वॉल्यूम भी आपका ऊपर जाना चाहिए। यहाँ पे भी देखिए इसको क्रॉस करके प्राइस ऊपर निकला, लेकिन यहाँ पे वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है, तो इस पोर्शन को हम इग्नोर कर देंगे, ये हमारे काम का चीज़ नहीं है। उसके बाद हम वापस से देखेंगे कब प्राइस वी वैप को क्रॉस करके ऊपर निकला। दूसरी बार यहाँ पे प्राइस आपका वी वैप को क्रॉस करके ऊपर निकला और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो वॉल्यूम भी आपका इंक्रीज हो रहा है, मतलब इंक्रीजिंग वॉल्यूम के साथ वी वैप क्रॉस कर रहा है, मतलब यहाँ पे किसका स्ट्रेंथ है, यहाँ पे जो बुल्स है उसके पास ज़बरदस्त स्ट्रेंथ है और यहाँ पे जो बायर्स हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। बुल्स मतलब यहाँ पे आप बायर समझ लीजिए, क्योंकि इनका भी हमेशा अपसाइड की तरफ होता है। तो ये चीज़ यहाँ पे क्लियर हो गया कि कैसे स्ट्रेंथ को देखेंगे। वी वैप को ब्रेक करना चाहिए प्राइस विथ इंक्रीजिंग वॉल्यूम। तो दूसरा पॉइंट हमारा क्या होगा, वी वैप, और तीसरा पॉइंट हो गया वॉल्यूम। इन तीनों का कैसे इस्तेमाल करना है वो आइडिया मिल गया। अब वापस से हम वॉल्यूम प्रोफाइल पे आएंगे, इसके एक और पॉइंट को हम सेटिस्फाई करवाएंगे। क्या पॉइंट है, अब यहाँ पे देखिए जो आपका क्या है वॉल्यूम प्रोफाइल इस लेवल पे ज़्यादा है और उसके बाद डायरेक्ट आपका यहाँ पे ज़्यादा है, मतलब वॉल्यूम प्रोफाइल वो ऐसा फाइंड करना है जहाँ पे बीच में कम हो और नीचे और ऊपर ज़्यादा हो। तो हम ये भी देखेंगे कि जहाँ पे वॉल्यूम प्रोफाइल ज़्यादा है उस वाले पोर्शन को भी यहाँ पे ब्रेक करना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे इस वाले पोर्शन को भी ये ब्रेक करके ऊपर निकला है। तो जो हम एंट्री लेंगे लगभग इसी लेवल के आसपास एंट्री लेंगे और हमारा जो एंट्री पॉइंट बनेगा लगभग आपका 15,040 के करीब बनेगा या फिर 50 थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। यहाँ पे हम राउंड फिगर ले रहे हैं, तो ये हमारा क्या बन जाएगा एंट्री पॉइंट बेस्ड ऑन ये तीन इंडिकेटर के बेसिस पे। तो यहाँ पे मैं क्लियर करना चाहूँगा, तो देख सकते हैं हमने क्या किया। सबसे पहले वॉल्यूम प्रोफाइल के हमें शेप को देखना है कि बीच में यहाँ पे कम होना चाहिए, दोनों साइड ज़्यादा होना चाहिए, ये सेटिस्फाई किया। उसके बाद हमें दूसरा क्या फाइंड करना है, प्राइस जहाँ पे वी वैप को क्रॉस करके ऊपर जा रहा है और उसके साथ यहाँ पे क्या होना चाहिए, इंक्रीज वॉल्यूम होना चाहिए, यानी वॉल्यूम आपका इंक्रीजिंग होना चाहिए। तो ये यहाँ पे हो रहा। और उसके साथ साथ लास्ट पॉइंट वापस से वी वैप पे आएंगे, ये जो आपका सपोर्ट लाइन दिख रहा है या फिर ऊपर में रेजिस्टेंस लाइन जो भी होगा उसको क्रॉस करके ऊपर निकलना चाहिए। तो यहाँ पे सब कुछ हुआ है। तो यहाँ पे हम जो एंट्री लिए हैं वो 15,040 के लेवल पे यहाँ पे हमने बाई साइड की तरफ एंट्री लिया है। अब यहाँ पे हम स्टॉप लॉस हमारा क्या होगा, तो वीवीएफ के जस्ट नीचे आप चाहो तो यहाँ पे एसएल रख सकते हो, या फिर वीवैप लाइन को भी आप स्टॉप लॉस के रूप में यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हो। बेहतर यही रहेगा कि इससे नीचे देख सकते हैं ये वाला पॉइंट है, इसको हम एज ए स्टॉप लॉस के रूप में यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शंस है, थोड़ा बहुत यहाँ पे आप अपने हिसाब से इसको पर्सनलाइज कर सकते हैं। उसके बाद हमारा यहाँ पे टारगेट प्राइस क्या होगा, तो देखिए नीचे में ये जो लेवल है यहाँ पे वॉल्यूम प्रोफाइल ज़्यादा दिख रहा है और ऊपर में इस लेवल पे वॉल्यूम प्रोफाइल ज़्यादा दिख रहा है, मतलब ये जो लेवल है ये हमारा क्या बन जाएगा, तो यहाँ पे हमारा 15,200 के करीब क्या बन जाएगा, टारगेट प्राइस बन जाएगा। और यहाँ पे जो मुझे प्रॉफिट मिल रहा है लगभग 160 पॉइंट करीब प्रॉफिट मिल रहा है, यानी यहाँ पे आपको इंट्राडे में एक परसेंट करीब प्रॉफिट मिल रहा है और एक परसेंट का profit single day sufficient profit माना जाता है, जहाँ पे हमारा रिस्क भी कम रहता है और यहाँ पे हम मोमेंटम आइडेंटिफाई करके ट्रेड ले रहे हैं, यानी यहाँ पे हम बुल्स और बेयर्स के स्ट्रेंथ को आइडेंटिफाई करते हुए उसके बेसिस पे ट्रेड ले रहे हैं, तो ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल यहाँ पे इंक्रीज हो जाएगा। अगर आप इस ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल की बात करें तो लगभग आपका 70% करीब यहाँ पे आपको एक्यूरेसी लेवल देखने को मिलेगा। तो आपने देखा कि कैसे हम इन तीन इंडिकेटर को यूज करते हुए हमने यहाँ पे ट्रेड सेटअप अपना तैयार किया है। और यहाँ पे आपको डाउट लग रहा होगा कि वॉल्यूम प्रोफाइल भी यूज करें, वॉल्यूम भी यूज करें, दोनों का रोल अलग-अलग होता है। वॉल्यूम हमें बताता है कि एक पर्टिकुलर टाइम पे कितना वॉल्यूम है, कितने लोग ट्रेड कर रहे हैं, लेकिन वॉल्यूम प्रोफाइल हमें बताता है कि पर्टिकुलर लेवल पे कितना वॉल्यूम है। देख सकते हैं यहाँ पे 15,000 पे ज़्यादा वॉल्यूम है और 15,100 पे कम वॉल्यूम है। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको यहाँ पे इस पर्टिकुलर टाइम में वॉल्यूम दिखेगा, लेकिन किस लेवल पे वॉल्यूम है और किस लेवल पे वॉल्यूम नहीं है वो हमें बताता है वॉल्यूम प्रोफाइल। इसलिए दोनों का अलग-अलग रोल होता है, इसलिए दोनों का हम अलग-अलग तरीके से इस्तेमाल करते हैं। और वॉल्यूम प्रोफाइल के ऊपर हमने डिटेल वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, वहाँ पे जाके आप इसको देख सकते हैं। तो हम आगे बढ़ते हैं और कुछ और एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे हम एग्जाम्पल ज़्यादा ले रहे हैं ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ जाए। टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है, लेकिन अलग-अलग सिचुएशन में इस स्ट्रेटजी को कैसे यूज करना उसके बारे में आपको आइडिया मिल जाता है। इसलिए टाइम पे ज़्यादा ध्यान नहीं देना, आपको यहाँ पे इस स्ट्रेटजी को सीखना और अलग-अलग सिचुएशन में यहाँ पे कैसे रिएक्ट करना वो भी आपको देख के समझना है। अब हमें सबसे पहला पॉइंट क्या फाइंड करना है, वॉल्यूम प्रोफाइल इस शेप में होना चाहिए, बीच में कम, दोनों साइड ऊपर नीचे ज़्यादा होना चाहिए, बिल्कुल ऐसा ही है। अगर आप यहाँ पे शेप ड्रॉ करें तो बी शेप का फॉर्म होता हुआ दिखेगा। तो पहला पॉइंट हमारा सेटिस्फाई हो गया, यानी फर्स्ट पॉइंट अगर हम बात करें तो वॉल्यूम प्रोफाइल का यहाँ पे हमने सेटिस्फाई कर दिया। उसके बाद हम किस पे आएंगे, उसके बाद हम आएंगे वी वैप और तीसरा पॉइंट वॉल्यूम।
अब यहाँ पे देखिए, इस बार वीवैप को क्रॉस करके ऊपर नहीं नीचे आ रहा है। यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे भी नीचे आया, तो क्या यहाँ पे ज़्यादा निगेटिव वॉल्यूम है? यहाँ पे देख सकते हैं पॉजिटिव वॉल्यूम हमें ज़्यादा देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पे निगेटिव वॉल्यूम ज़्यादा नहीं है। अब उसके बाद यहाँ पे इसको ब्रेक किया है, तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले इस लेवल पे बात करें तो ज़बरदस्त निगेटिव वॉल्यूम के साथ मार्केट ओपन ही हुआ था। उसके बाद हमें एवरेज वॉल्यूम से ज़्यादा निगेटिव वॉल्यूम देखने को मिल रहा, स्लाइटली डिक्रीज जरूर कर रहा, लेकिन एवरेज वॉल्यूम से बहुत ज़्यादा। अगर हम एवरेज वॉल्यूम की बात करें देख सकते हैं ये जो हमारा है ये हमारा लगभग एवरेज वॉल्यूम के करीब बन रहा है और एवरेज वॉल्यूम से बहुत ज़्यादा वॉल्यूम यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है और कंटिन्यूस वॉल्यूम है। तो इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा जो भी पॉइंट था उस पॉइंट को ये सेटिस्फाई कर रहा है, यानी वीवैप और वॉल्यूम को सेटिस्फाई कर रहा है, यानी अच्छे वॉल्यूम के साथ वीवैप को क्रॉस करके नीचे साइड की तरफ आ रहा है। और एट द सेम टाइम अगर हम इस लेवल की बात करें जहां पे सबसे ज़्यादा वॉल्यूम प्रोफाइल देखने को मिल रहा है, उसको भी ब्रेक करके नीचे साइड की तरफ आ रहा है। तो ये जो लेवल है हमारा लगभग 2360 के करीब, यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ यहाँ पे हम एंट्री लेना प्रेफर करेंगे। तो देख सकते हैं ये जो लेवल है इसी करीब, यानी तो इससे ऊपर भी हो सकता है, इसी लेवल के आसपास बन सकता है, लेकिन हम राउंड फिगर में ये लेवल लेते हैं जहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे, यानी आप एफ एन ओ स्टॉक्स ये आपका अवेलेबल है, ये एग्जाम्पल है H D F C limited का, तो इसमें आप एफ एन ओ में आसानी से सेल साइड की तरफ जा सकते हो। टारगेट क्या होगा, मैंने ऑलरेडी आपको डिफाइन कर दिया था इस लेवल करीब, यानी ये जो लेवल है मेरा टारगेट प्राइस बन जाएगा यानी लगभग आपका 2340 के करीब। तो यहाँ पे भी मुझे प्रॉफिट मिला 20 पॉइंट का, लगभग आपका 1% का प्रॉफिट यहाँ पे हो ही गया और 1% प्रॉफिट डेली सफिशियंट होता है, इससे ज़्यादा प्रॉफिट की आप उम्मीद नहीं कर सकते। ज़्यादा लालच करेंगे तो रिस्क भी ज़्यादा इंक्रीज होता हुआ दिख जाएगा। तो यहाँ पे देखा हमने कितनी आसानी से अपना ट्रेड सेटअप तैयार करते हुए सारा कुछ हमने देख लिया कैसे हमें ट्रेड लेना है। उसके बाद वापस से आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका क्या हो रहा, वॉल्यूम प्राइस आपको इसको ब्रेक करके ऊपर निकल रहा है, लेकिन यहाँ पे जो पॉजिटिव वॉल्यूम है वो ज़्यादा हमें देखने को नहीं मिल रहा है, इसलिए यहाँ पे हम ज़्यादा अपसाइड मूव की तरफ जाना प्रेफर नहीं करेंगे। तो यहाँ पे हम और सारे एग्जाम्पल देखते हैं। अब देखिए हम आ गए हैं किस पे, ग्रेफाइट के 5 मिनट के चार्ट में। अब यहाँ पे भी आप देख सकते हैं क्या हो रहा, प्राइस यहाँ पे वीवैप को क्रॉस करके ऊपर निकला है और यहाँ पे वॉल्यूम भी आपका इंक्रीज हुआ है और एवरेज वॉल्यूम से ज़्यादा वॉल्यूम हमें कंटिन्यूसली देखने को मिल रहा है। मतलब यहाँ पे ये सेटिस्फाई किया। उससे पहले हमें यहाँ पे देखना है कि क्या बी शेप का फॉर्मेशन कर रहा है। बिल्कुल ये आपका बी शेप का फॉर्मेशन कंप्लीट कर रहा है। यहाँ पे वॉल्यूम बहुत कम है, नीचे में ज़्यादा और इसके बाद ऊपर में ज़्यादा वॉल्यूम प्रोफाइल पे हमें देखने को मिल रहा है। और उसके बाद इसको सेटिस्फाई कर दिया, यहाँ पे जो भी हमारा रेजिस्टेंस लेवल था उसको भी ब्रेक करके ऊपर निकल चुका है।
तो अब हमारा टारगेट प्राइस क्या होगा, ये जो पॉइंट है ये हमारा टारगेट प्राइस बनेगा, यानी यहाँ पे जो हम एंट्री ले रहे हैं लगभग आपका 430 करीब, और टारगेट प्राइस होगा मेरा लगभग आपका 450, 450 के करीब, यानी यहाँ पे मुझे 20 पॉइंट के करीब प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है। और 20 पॉइंट का मतलब है कि यहाँ पे मुझे जो प्रॉफिट मिल रहा है लगभग 5% के करीब प्रॉफिट मिल रहा है। तो किसी किसी में 1% का प्रॉफिट मिल रहा है, लेकिन कभी-कभी आपको 5% तक का भी प्रॉफिट मिलता हुआ दिख सकता है, जैसे कि हमें यहाँ पे ग्रेफाइट में देखने को मिल रहा है। तो ये स्ट्रेटजी काफ़ी सटीक है और काफ़ी सिक्योर है, क्योंकि यहाँ पे हम देख रहे हैं कि किस पर्टिकुलर टाइम पे कितना वॉल्यूम है। उसके साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि किस लेवल पे कितना वॉल्यूम है, कौन सा लेवल सपोर्ट बना हुआ और कौन सा लेवल रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है। साथ ही साथ हम वी वैप को भी यूज कर रहे हैं। वी वैप बताता है कि कब बुल्स स्ट्रांग है और कब बियर्स स्ट्रांग है, यानी कब हमें बायर्स में मोमेंटम देखने को मिल रहा है और कब हमें सेलर्स में मोमेंटम देखने को मिल रहा है। तो जब प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर जाता है विथ वॉल्यूम, तो क्या होता है, यहाँ पे बायर्स में मोमेंटम देखने को मिलता है और उसके बाद हम इस लेवल से अपना stop loss target price define कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे अगर आप जा रहे हैं तो आप इसको वी वैप लाइन को एज एस एल यूज कर सकते हैं, नहीं तो जो लोएस्ट पॉइंट है इसको आप एज एस एल रख सकते हैं। जितना भी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आप ले सकते हैं उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे स्टॉप लॉस डिफाइन कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट था, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं था, समझ में आ गया होगा। अगर इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, प्रॉपर आंसर मिलेगा। सो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को नहीं दबाया तो जरूर दबा दीजिए, ताकि इस तरह के और भी वीडियो हम जब आगे अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उस वीडियो को मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।